हेलो एवरीवन, आज है 28 सितंबर और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे दो IT कंपनियों के बारे में जिसमें पिछले कुछ दिनों से लगातार गिरावट देखने को मिली है। पहला है HCL Tech और दूसरा है Happiest Minds, और दोनों में ही चर्चा करेंगे कि कहाँ पर सपोर्ट बन रहा है, क्या पॉजिटिव चीज़ें हैं, क्या नेगेटिव चीज़ें हैं, उन सारी चीज़ों को हम यहाँ पर स्टडी करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो पहला शेयर है हमारा HCL Technologies. देखिए यहाँ पर बहुत बड़ी गिरावट है पिछले दो दिनों में। कह सकते हैं कि एक महीने में अगर हम देखें तो एक महीने में HCL Technology के शेयर में साढ़े नौ परसेंट का ग्रोथ है। एक हज़ार एक सौ साठ रुपये से ऐसी रफ्तार पकड़ी कि एक हज़ार तीन सौ साठ रुपये तक पहुंच गया ये। लेकिन दो दिनों में लगातार टूट रहा है ये शेयर और टूट कर तकरीबन कह सकते हैं नब्बे रुपए की पिटाई, अस्सी नब्बे रुपए की पिटाई यहाँ पर हो चुकी है अब तक। कल भी गिरावट थी, आज भी एक बड़ी गिरावट हमें यहाँ पर देखने को मिली है। और पिछले एक साल में देखें तो एक साल में HCL Technology ने भैया बहुत ज़्यादा पैसा बनाकर दिया है 52% का। लेकिन एक चीज़ आप यहाँ पर ऑब्जर्व करिए, एक बड़ी रफ्तार के बाद ना एक प्रॉफिट बुकिंग आती है, फिर बड़ी तेज़ी आती है, फिर गिरावट आती है, फिर तेज़ी आती है, फिर गिरावट आती है। लेकिन जब भी जब भी यहाँ पर गिरावट आएगी खरीदारी का ही मौका होगा। सौ रुपए की गिरावट यहाँ पर आई मतलब खरीदने का मौका है, ये बात लिख के ले लीजिए यहाँ पर आप। दूसरी बात यहाँ पर देखिए, पहली चीज ये गिरावट आ क्यों रही है। IT के शेयर पकड़िए, विप्रो में गिरावट है, इन्फोसिस में गिरावट है, HCL में है, Happiest Minds में है, TCS में है। पहली चीज ये गिरावट क्यों है? गिरावट की वजह यह है कि एसेंचर के जो रिजल्ट्स आने वाले हैं वो कहीं ना कहीं अच्छे तो आएंगे, लेकिन एक चीज़ कुछ कंसर्न निकल कर आई जिसके बारे में कल भी मैंने पूरा वीडियो इसके ऊपर बनाया था। तीन वीडियो का मैंने पूरा का पूरा इसमें आपको एक्सप्लेन भी किया था कि इनका जो रेवेन्यू है वो कहीं ना कहीं थोड़ा सा कम होता हुआ नजर आएगा आने वाले दिनों में, जो सर्विसेज से जो रेवेन्यू आता है वहां से। तो ये एक थोड़ा सा कंसर्न यहाँ पर ज़रूर है, लेकिन फिर भी HCL Tech टूटता है, खरीदारी के मौके यहाँ पर देखने को मिलने वाले हैं, उस चीज़ को याद रखिएगा। पैनिक करने की ज़रूरत नहीं है। मैं यही कहूँगा कि हर सौ रुपए की गिरावट पे ऐड करते चले जाइए। लॉन्ग टर्म में 1400, 1500 के टारगेट नज़र आएंगे। शॉर्ट टर्म में हो सकता है कि 1200 रुपये या 1150 रुपये तक पहुंच सकता है, लेकिन वहां पर सिर्फ और सिर्फ बाइंग के मौके होंगे और उसी को हमें यहाँ पर ढूंढना भी चाहिए। यहाँ पर देखिए लार्ज कैप शेयर है, साढ़े तीन लाख करोड़ के आसपास का इसका मार्केट कैप है।
वॉल्यूम ट्रेड भी अच्छे खासे नजर आए, 38 लाख के अराउंड के वॉल्यूम ट्रेड नजर आए हैं इसके, और 85 लाख के अराउंड एक्चुअली वॉल्यूम ट्रेड नजर आए हैं यहाँ पर। और इतना ही नहीं, डिविडेंड भी बहुत अच्छा पे करता है, प्रमोटर की अच्छी होल्डिंग है, F I S, mutual fund, insurance company, हर कोई यहाँ पर बना हुआ है। HCL Tech अगर देखा जाए तो 26% लोग बेचने की बात करें। रीज़न ये कि भैया बहुत ज़्यादा जब दौड़ चुका है शेयर तो जाहिर सी बात है हल्की सी प्रॉफिट बुकिंग आनी है, जो पहले भी हमें इस तरीके की प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली है। लेकिन जब भी टूटा है बाउंस बैक किया है। 10 साल का अगर आप इसका ग्राफ देख लो तो पता चलेगा कि लॉन्ग टर्म में थोड़े बहुत झटके बीच बीच में ज़रूर लगे हैं, लेकिन एंड ऑफ द डे हमें यहाँ पर पैसा ही बनता हुआ नजर आया है। HCL Tech देखा जाए तो अभी भी 1400 का टारगेट जो है वो मोतीलाल ओसवाल की तरफ से दिया गया है। कंपनी के जो रेवेन्यू है वो शानदार है, लगातार बढ़ते इसके नजर आए हैं, प्रॉफिट्स भी बढ़िया हो रहे हैं, ऑल टाइम हाईज पर रेवेन्यू और प्रॉफिट नजर आते हैं। और तो और इनके नतीजे की अगर हम बात करें तो अभी तक कोई डेट सामने नहीं आई है, लेकिन उम्मीद करते हैं कि बहुत जल्दी कोई डेट सामने आएगी। डिविडेंड भी अच्छा पे कर रहा है, देखो और इसी साल इन्होंने तकरीबन 4 बार तो ये पे कर चुका है, पांचवी बार भी अक्टूबर में पे करने वाला है डिविडेंड। तो डिविडेंड अच्छा खासा पे कर चुका है, बोनस 19, 15, 6 में ऑलरेडी पे किया है, अच्छा खासा बोनस भी पे कर रहा है। देखो लॉन्ग टर्म का मैं यहाँ पर सजेस्ट करूंगा, जब भी टूटेगा खरीदारी की ही मेरी यहाँ पर सलाह रहने वाली है HCL Technology में। और अभी भी देखें तो 31 का इसका पी है, जबकि सेक्टर पी 38 है। 83% जो एनालिस्ट है, नॉर्मल लोग नहीं, एनालिस्ट जो है वो खरीदने की सलाह देते हुए नजर आ रहे हैं। अभी भी मौका है क्योंकि शेयर ओवरबोर्ड जोन में नहीं है। देखो ऐसे मौके होते हैं जहां पर आपको अपॉर्चुनिटी ढूंढनी है खरीदारी की, ना कि पैनिक में आकर बेचना है। अच्छे और दमदार शेयर उठाइए, जब भी मार्केट टूट रहा हो, शेयर टूट रहा हो, अच्छे और दमदार शेयर उठाइए नीचे के लेवल पर, और लॉन्ग टर्म के लिए उसको अपने पोर्टफोलियो में जगह दीजिए। HCL Technology हर 100 रुपए की गिरावट पे थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी आप खरीद सकते हैं, यहाँ पर ये मेरा मानना है, और लॉन्ग टर्म के लिए इसको होल्ड करके चल सकते हैं। दूसरा है Happiest Minds. देखिए इसने तो भैया आग उगली हुई है, इस बात में कोई शक नहीं है। एक साल में अच्छा खासा इसने पैसा बनाकर दिया है लोगों का। अगर देखें तो भैया 285% का ग्रोथ है एक साल के अंदर। 300 रुपए का शेयर आप देखिए दौड़ता चला गया, दौड़ता चला गया, दौड़ता चला गया, 1500 पे पहुंचा, वापस टूट के 1300 के करीब पहुंच गया, वापस 1500 के करीब पहुंचा, वापस टूट कर आया है, और 1350 के आसपास एक सपोर्ट इसका नजर आता है। उसको अगर इंटैक्ट कर जाएगा ये शेयर तो दोबारा दौड़ना शुरू कर देगा। यहाँ पर देखें तो स्मॉल, ये लार्ज कैप है लेकिन बहुत ही छोटा है, ये 20,600 करोड़ के आसपास का इसका मार्केट कैप है, और इसके वॉल्यूम्स अगर हम देखें तो बहुत कम है। वॉल्यूम्स देखिए कम क्यों है इसके वॉल्यूम्स, आपको मुश्किल से देखने को मिलेंगे 3 लाख। यहाँ पर देखेंगे 3 लाख से भी सा-, 3.5 लाख से भी कम के इसके वॉल्यूम्स हैं। तो वॉल्यूम्स कम क्यों है यहाँ पर?
क्योंकि कंपनी को रखा गया है एएसएम लिस्ट में। Happiest Minds अगर देखा जाए तो भैया रेड फ्लैग इसीलिए भी है क्योंकि ये एएसएम लिस्ट में है। एएसएम लिस्ट क्या होती है? तो भैया एक मेजर होता है, सेफगार्ड होता है इन्वेस्टर्स के लिए जो मार्केट में वॉलेटिलिटी जैसे देखने को मिलती है। एएसएम लिस्ट अगर देखें तो भैया उसको कहते हैं एडिशनल सर्वेलेंस मेजर। बहुत सारी कंपनी को इसके अंदर रखा गया क्योंकि देखिए यहाँ पर होता क्या है कि ये वो शेयर है जो भैया बहुत जल्दी दौड़ जाते हैं, बहुत जल्दी टूट जाते हैं। तो सेबी क्या करती है कि भैया कुछ कंपनियों को ढूंढती है और उनको एएसएम लिस्ट में डाल देती है एक्स्ट्रा मेजर करने के लिए कि अच्छा भैया ये यहाँ पर है, ताकि इन्वेस्टर को ज़्यादा नुकसान ना हो, क्योंकि अगर 10-20% टूट गया तो भैया नुकसान तो होगा ही। तो 5% की पहली चीज़ होता है कि 5% की लोड सर्किट लगती है, उससे ज़्यादा की नहीं लगती है यहाँ पर। और दूसरी बात, अगर आपको एएसएम लिस्ट में जो शेयर्स है उसको अगर आपको खरीदना है, वॉल्यूम्स कम इसीलिए है क्योंकि अगर उसको आपको खरीदना है तो आपको कोई मार्जिन नहीं मिलता है, ब्रोकर मार्जिन आपको मिलता नहीं है। यहाँ पर आपको जितने शेयर खरीदने हैं उतने शेयर्स का आपको पूरा का पूरा भुगतान करना रहता है, ठीक है। आपको ब्रोकर, जबकि बाकी इसमें क्या होता है जो एएसएम लिस्ट में नहीं होते वहां पर आपको कुछ ब्रोकर मार्जिन मिल जाता है, मतलब छोटे पर, आ, मतलब कम पैसों में भी आप उसको खरीद सकते हैं और बेच सकते हैं वहां पर। तो ये ही वजह है कि शेयर जो है वो एएसएम लिस्ट में है। आ, देखो कोई बुरी बात नहीं है, इस लिस्ट में होना कोई बुरी बात नहीं है, बड़ी बड़ी दिग्गज कंपनियां भी इस लिस्ट में शामिल है। आ, लेकिन इसका इस लिस्ट में होना, क्योंकि देखिए शेयर इतना ज़्यादा वॉलेटाइल होता है, इतना ज़्यादा दौड़ जाता है कि इसको एएसएम लिस्ट में शामिल कर लिया गया है। यही वजह है कि आपको वॉल्यूम्स बहुत कम नज़र आएंगे यहाँ पर। एक और चीज़ देखें तो 90% लोग खरीदने की बात कर रहे हैं, 7% लोग ही है जो बेचने की आपको नसीहत देते हुए नज़र आए हैं। और जो बुरी चीज़ मुझे लगी वो ये है कि भैया अगस्त महीने में, पिछले ही महीने अगर देखें तो सारे बिकवाली के ट्रेड्स हैं कंपनी के एम्प्लॉयज़ के द्वारा। हज़ार शेयर बेचे, पंद्रह सौ शेयर बेचे, पाँच हज़ार पाँच सौ शेयर बेचे, एक हज़ार दो सौ पैंतालीस शेयर बेचे, पाँच हज़ार शेयर बेचे, छः हज़ार शेयर बेचे। तो ये नेगेटिव पॉइंट मैं मानता हूँ और एक्चुअली उन्होंने उनका फ़ायदा भी हुआ है जिन्होंने बेचा है। तो कम प्राइस में भैया, मतलब जब अच्छे प्राइस पे शेयर था इन्होंने बिकवाली करी है, उस चीज़ को भी देखना चाहिए। डिविडेंड की तो अगर हम बात करें तो तीन रुपये का डिविडेंड पे करता है इसी साल जून महीने में, जो कि बहुत ही ख़राब डिविडेंड मैं मानूंगा इसको, क्योंकि इतना हाई प्राइस पे ट्रेड करने वाला शेयर अगर तीन रुपये का डिविडेंड पे करेगा तो वो कोई डिविडेंड तो नहीं है। और दूसरी बात ये कि रेवेन्यू डेफिनेटली इसके इंक्रीज हुए, 760 करोड़ तक रेवेन्यू पहुंचे हैं। प्रॉफिट भी देखने को जाए तो अच्छी खासी तेज़ी प्रॉफिट में भी है। 2021 में तो भैया आग उगली है इनके प्रॉफिट ने, पिछले दो सालों में शानदार प्रॉफिट नज़र आए हैं इसके। Happiest Minds अगर देखा जाए तो कंपनी का जो एक और नेगेटिव पॉइंट है वो ये है कि भैया बहुत हाई पी के ऊपर ट्रेड करे 124 का, जबकि सेक्टर पी 40 से भी कम का है। तो एक नेगेटिव पॉइंट मैं इसको मानूंगा कि इसको मतलब रिस्क बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व है, Happiest Minds में रिस्क इन्वॉल्व है।
तो उस चीज़ को भी यहाँ पर याद रखिए। और एक अच्छी बात यहाँ पर यह भी है कि Happiest Minds की जो भैया इंडिया रेटिंग ने इनकी जो रेटिंग है Happiest Minds की उसको अपग्रेड किया है, ए प्लस में डाला है विद स्टेबल आउटलुक, जो कि अच्छी बात है। पहले इंडिया रेटिंग ने उसको ए माइनस में इनकी रेटिंग थी, अब ये प्लस में हो गई है और स्टेबल आउटलुक के साथ इनको रखा गया है। ओवरऑल Happiest Minds को लेकर मैं इतना ही कहूँगा कि कंपनी बेहतर है, शानदार है, इस बात में कोई शक नहीं है, लेकिन बहुत ऊपर के लेवल पर ट्रेड कर रहा है। अगर आपको ये 1300, 1250 के आसपास मिले तो वहाँ पर शायद कोई मौका बन सकता है खरीदारी का। और पहली चीज़ यहाँ पर यही कहूँगा, जो गिरावट आ रही है IT में उसमें खरीदने का मौका है। और Happiest Minds को अगर आप खरीदे उससे पहले मैं हमेशा यही कहूँगा विप्रो, इन्फोसिस और HCL के ऊपर दाव खेलो। उसके बाद अगर आपको रिस्क लेना का मन करता है तो आप चाहे तो Happiest Minds की तरफ जा सकते हो। वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा। पसंद आया हो तो लाइक करो, शेयर करो। चैनल अगर पहली बार है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और Happiest Minds और HCL Tech दोनों में से आपको कौन सा शेयर पसंद है वो भी आप मुझे कमेंट में लिख के बता सकते हैं। Thank you.